अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हेलो गाइस, आप सब कैसे हैं? I hope आप सब ठीक है, आप लोग अच्छे से हैं। तो डियर एस्पायरेंट्स, आज हम बात करेंगे नरेशन की, जो ग्रामर पोर्शन में BANKING ASSOCIATES में स्पेशली खासकर से आज आ जाता है। मैंने कुछ प्रीवियस पेपर्स में कुछ चेक किए थे कि जो BANKING ASSOCIATES में आपका नरेशन को लेकर मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं नरेशन को लेकर। तो चलिए हम बात करेंगे नरेशन को, आज हम अच्छे से रूल्स को हम बात करेंगे, हम डिस्कस करेंगे, सारे हम कन्फ्यूजन जो भी आपके हैं वो सारे हम क्लियर करेंगे, ठीक है। तो गाइज़ पहली चीज़ जो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग है जो आपको नरेशन के लिए आपको पता होनी चाहिए वो है आपका this is pronoun table. Pronoun table में क्या होता है गाइज, ये कहाँ पे काम आता है? पहली चीज़ जब आप नरेशन के अंदर आप जब चेंज ऑफ पर्सन करते हैं, क्या आप चेंज करते हैं पर्सन को, आप जब चेंज करते हैं तो गाइज सबसे ज़्यादा दिक्कत जो परेशानी होती है वो पर पर्सन को चेंज करने में अक्सर स्टूडेंट्स को हो जाती है कि ही का she, she का इट, मी का माइन, आवर्स कब बनता है। तो ध्यान से सुनना कि हम नरेशन के अंदर इस टेबल को हम कैसे चेंज करते हैं। देखिए क्या होता है, अगर जो आपका सब्जेक्टिव होता है, जो आई होता है सब्जेक्ट, अगर आपको आई यूज़ करना होगा ऑब्जेक्ट की जगह तो वो बन जाता है मी, ठीक है। अगर पजेसिव एडजेक्टिव बनाना होगा तो बन जाता है माइन। वहीं अगर पजेसिव प्रोनाउन बनाना होगा तो वह बन जाएगा माइन। अब क्वेश्चन है कि जो माई और माइन में डिफरेंस क्या है गाइस। डिफरेंस ये है, अगर आप जब माइन का यूज़ करेंगे, ठीक है, तो नाउन क्या है इससे पहले आएगा। क्या आएगा? नाउन आपका माइन से पहले आएगा, बिफोर, ठीक है, बिफोर। वहीं अगर आप माई का यूज़ करेंगे वहाँ पर क्या नाउन क्या आता है, आफ्टर आता है, आफ्टर, ठीक है। मैं बोलूँगा दिस इज़ माई कार, ठीक है, मैंने बोला दिस इज़ माई कार, लेकिन मैं ऐसा नहीं बोल सकता हूँ दिस इज़ माइन कार, तो ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पर क्या आएगा, दिस कार इज़ माइन आएगा। क्या आएगा, दिस कार इज़ माइन, तो ऐसा आएगा। तो माइन को लेकर यानी कि जो पजेसिव प्रोनाउन होता है वो ये सारे कहाँ पे यूज़ होते हैं, इनसे पहले आपको नाउन का यूज़ करना है, ठीक है। और जो पजेसिव एडजेक्टिव है इनके बाद आपको नाउन का इस्तेमाल करना है, बस आपको ये चीज़ें याद रखनी है। वहीं का वी का अस हो जाएगा, अस का आर हो जाएगा, आर का आर्स हो जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या बोलूँगा, सपोज मैंने बोला आई एम राइटिंग, मैंने बोला आई एम राइटिंग, तो क्या हमें अब अगर ऑब्जेक्ट के चाहिए, अगर सपोज मैं बोलूँगा फॉर एग्जांपल हमें ऑब्जेक्ट है, मैं बोलूँगा दिस pen is for, तो क्या चाहिए, आई का क्या बन जाएगा वहाँ पर, मी बन जाएगा ना। This pen is for me, मेरे लिए, this pen is for I थोड़ी ना आएगा। That's why कि इस फर्स्ट पर्सन के अलग अलग होते हैं, सब्जेक्ट की जगह अलग होता है, ऑब्जेक्टिव कुछ अलग होता है, पॉजिटिव केस में अलग होता है, ठीक है। This pen is for me आएगा, मी, कभी माई नहीं आ सकता, कभी माइन नहीं आएगा, कभी आई नहीं आएगा। यानी कि जो चीज़ हमें ऑब्जेक्टिव चाहिए हम उसकी जगह हमेशा और हमेशा ऑब्जेक्टिव ही इस्तेमाल करेंगे। हम ऑब्जेक्टिव की जगह हम सब्जेक्टिव का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, नहीं पॉजिटिव इस्तेमाल कर सकते हैं। हमें ऑब्जेक्टिव की जगह ऑब्जेक्टिव पर्सन ही चाहिए, ठीक। वैसे ही वी का हो गया अस, आर और आर्स हो गया। वैसे सेकंड पर्सन में यू का फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव ही हुई है। मैं बोलूँगा this is for, क्या चाहिए, सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव चाहिए ना, तो यू आएगा। वही बोलूँगा you are very intelligent, तो यू आया सब्जेक्टिव, ओके। तो सेकंड हो गया इसका जो पॉजिटिव में आ गया यूअर्स और yours, sorry your and yours हो गया, ओके। उसके बाद थर्ड पर्सन में क्या होता है, थर्ड पर्सन के अंदर हमारा इस्तेमाल होता है ही का बन गया हिम, ठीक है ना, हिज और हिज बन गया। शी का बन गया हर, हर एंड हर्स। दे का बन गया देम, दियर्स और दियर्स, ठीक है, दियर और दियर्स, इट, इट और इट्स। ये आपका है टेबल गाइस, ठीक है। चलिए देखिए क्या होता है, हम बात करेंगे सबसे पहले डायरेक्ट और इनडायरेक्ट की। गाइज जिसको नरेशन आती होगी, मुझे पता है बहुत सारे आप बैंक का एग्जाम देने जा रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है you are aware about narrations, but आप ध्यान से पढ़िए, हम रूल्स को डिस्कस करेंगे क्योंकि कुछ ऐसे एस्पायरेंट्स भी होते हैं जिनको पता नहीं होता है, चाहे वो बिगिनर्स हो, हल्का फिर भी लेवल मैंने थोड़ा ऊपर उठाया है, तो फिर भी मैं चाहूँगा कि जो मेन मेन बेसिक रूल्स हैं मैं उनको कवर कर दूँ, ठीक है ना। उनको कवर करने के बाद हम आगे कंप्लीट करेंगे। ओके, देखिए क्या होता है। मैंने एक सेंटेंस लिखा है, Ahmed said to me let's go to picnic. क्या है, अहमद ने मुझसे कहा चलो पिकनिक जाते हैं, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि इसका कंस्ट्रक्शन क्या होता है। जो ये वाला पार्ट है गाइज इसको, और जो ये वाला पार्ट है इसको, जो ये वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं रिपोर्टिंग स्पीच। क्या बोलते हैं, रिपोर्टिंग स्पीच। और ये वाला हो गया रिपोर्टेड स्पीच। क्या हो गया, रिपोर्टेड स्पीच, ठीक। जो ये चीज़ आपको पता ही है, ये हो गया सब्जेक्ट, ये चीज़ बन गया ऑब्जेक्ट, और जो ये सेड टू बचाना गाइस, ये ये हो गया रिपोर्टिंग वर्ब। क्या बन गया, रिपोर्टिंग वर्ब। तो हमें चेंज क्या क्या करना होता है जब हम सेंटेंस को बदलते हैं। एक तो हम रिपोर्टेड स्पीच पूरे को चेंज करते हैं, कंप्लीट चेंज करते हैं, और रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर हम खाली रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज करते हैं। किसको, रिपोर्टिंग वर्ब को हम चेंज करते हैं, ठीक है, रिपोर्टेड वर्ब को हम चेंज करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए हम बात करेंगे सबसे पहले कुछ रूल, इंपॉर्टेंट रूल कि आपके अंदर जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो किस किस में बदलता है। ये बात मैं कर रहा हूँ एजर्टिव सेंटेंस की। किसकी? एजर्टिव सेंटेंस, यानी कि आप सिंपल सेंटेंस मान लीजिए, स्टेटमेंट कोई भी होगी, अगर हम उसको चेंज करेंगे, से का से हो जाएगा, सेज का सेज, से टू का टेल बन जाएगा और सेज टू का टेल्स बन जाएगा। सैड का गाइज टोल्ड बन जाएगा और सैड भी बनेगा। याद रखना है सैड खाली, इसका सैड भी बनता है और टोल्ड भी मैं आगे आपको बताऊंगा कि टोल्ड कहाँ पे बनता है और सैड कहाँ पे रहता है। और जो सैड टू है वो तो हमेशा ही टोल्ड में चेंज हो जाएगा in case of statement, in case of simple sentences. ठीक है, नेक्स्ट थिंग क्या है, दूसरी चीज़ हम क्या करते हैं, पहली चीज़ तो हमने रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज किया, दूसरी चीज़ हम चेंज ऑफ पर्सन करते हैं कि अब जब कि हमने रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज करते हैं, अब हमें पर्सन चेंज करना है, तो हम पर्सन को कैसे चेंज करते हैं, ध्यान से धुन सुनना। देखो हमने क्या करना है, अगर आपके पास दिया होगा फर्स्ट पर्सन, क्या दिया होगा फर्स्ट पर्सन, तो फर्स्ट पर्सन को हम, हम देखेंगे रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर। गाइज रिपोर्टिंग स्पीच की बात कर रहा हूँ मैं कि इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट क्या है। याद रखना गाइज, जो रिपोर्टेड स्पीच, ये जो ये चीज़ें होती हैं ये रिपोर्टेड स्पीच के अंदर होती है। किसके अंदर होती है? रिपोर्टेड स्पीच, रिपोर्टेड, ये जो ये चीज़ है ये रिपोर्टिंग स्पीच के अंदर होती है। जो ये रिपोर्टेड स्पीच है रिपोर्टेड स्पीच के अंदर होती है, फर्स्ट पर्सन होगा। देखिए गाइज ये चीज़ें ये रिपोर्टेड स्पीच है, ठीक। इसके अंदर जो पर्सन I है ये क्या है, फर्स्ट पर्सन है। अगर हमें इसको चेंज करना होगा, हमें क्या देखना है, रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट को देखना है। तो रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट क्या है, ये है गाइज। तो हमारा जो पर्सन चेंज होगा वो कैसे होगा, अगर फर्स्ट पर्सन होगा इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, अगर वहीं के वहीं आपका पर्सन सेकंड होगा, that means कि यू होगा, गाइस you तो एक ही सेकंड पर्सन है, अगर यू होगा तो हमें देखना है ऑब्जेक्ट, किसका ऑब्जेक्ट, रिपोर्टिंग स्पीच का ऑब्जेक्ट देखना है। अगर सपोज यहाँ पर यू होता तो हमें किसको देखना था, ये गाइस ऑब्जेक्ट है मी यहाँ पर, इसके अकॉर्डिंग हमें चेंज करना है गाइस, ठीक है। और अगर थर्ड पर्सन वही हुआ, जैसे कि ही होगा, शी होगा, कोई भी नेम आपका गिवन होगा, तो वो क्या होगा, वो चेंज नहीं होगा, वो नो चेंज रहेगा, वो बिल्कुल सेम का सेम रहेगा। अब देखिएगा इस एग्जाम्पल से हम समझते हैं कि कैसे। देखिए क्या होता है, he said to me I am not well. अब जो ये बता कौन रहा है, आपको ध्यान रखना है, जो रिपोर्टेड स्पीच है ना, जो इन्वर्टेड जो कॉमास के अंदर है, जो है ना कोटेशन मार्क के अंदर है, इन्वर्टेड कॉमास के अंदर है, वो वर्ड होते हैं एक्चुअली किसके, जो सेड करता है। यहाँ पर कहता कौन है, ही है। That means कि जो सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट, ये उसके वर्ड्स होते हैं सब्जेक्ट के, ठीक है। और इस सब्जेक्ट के अंदर जो पर्सन है हमको उस हिसाब से चेंज करना है। देखो he said to me, ही ने कहा, ये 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 किसने कहा, ही ने कहा ना। अब ये आई है गाइज, आई देखो क्या है, आई कौन सा पर्सन है? फर्स्ट पर्सन है, ध्यान से सुनना, फर्स्ट पर्सन है। मैंने आपको अभी भी कहा था फर्स्ट पर्सन को हम कैसे चेंज करते हैं, इस सब्जेक्ट के हिसाब से। तो सब्जेक्ट क्या है? ही है। तो सिंपली he said to क्या क्या बन गया? टोल्ड बन गया, ठीक है, रूल है सिंपल, टोल्ड बन गया। He told me, तो इन्वर्टेड कॉमास हटे तो क्या आया? दैट आया। अब देखो ही कैसे आया गाइस, क्योंकि सब्जेक्ट के हिसाब से ही है ना, यहाँ पे फर्स्ट पर्सन है तो सब्जेक्ट क्या है? ही है, तो क्या आ गया यहाँ पे? ही आ गया। तो जो एम not well ये क्या बन गया? वाज not well. क्यों? क्योंकि I am not well ये प्रेजेंट सिंपल है, तो ये किसमें बन जाएगा? ये पास्ट सिंपल में बन जाएगा, he was not well बन जाएगा। ओके, I think आपको समझ में आएगा। हम आगे और भी सेंटेंसेस को हम देखेंगे गाइस, ठीक है। वहीं के भी पहले आप देख लीजिए चेंज ऑफ टेंस। जब हम टेंस को चेंज करते हैं हम कैसे करते हैं? सिंपली है, अगर आपका प्रेजेंट सिंपल होगा वो पास्ट सिंपल में चला जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूस होगा तो पास्ट कंटिन्यूस में, प्रेजेंट परफेक्ट होगा वहीं तो पास्ट परफेक्ट में चला जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस, ठीक है ना। पास्ट सिंपल होगा तो पास्ट परफेक्ट, पास्ट कंटिन्यूस होगा तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस। गाइस अगर इस पोर्शन में आपको कोई प्रॉब्लम है आप जाके मेरे टेंस के लेक्चर्स देख सकते हैं। टेंस के दो तीन पार्ट आए हैं मेरे, मैंने कंप्लीट टेंस वहाँ पर कराया है कि टेंस का यूज़ कहाँ कहाँ होता है। तो पहले आप वो टेंस वहाँ जाके क्लियर कर दीजिए, फिर आपको यहाँ पे बिल्कुल आसानी हो जाएगी। अब देखिए गाइस, सपोज हमारे सामने सेंटेंस है ये, he said to me you are not well. अब देखो अभी हमने एक सेंटेंस पढ़ा, he said to me I am not well, तो वहीं के वहीं he said to me you are not well. अब देखो हमने पर्सन कौन सा लाया, सेकंड लाया ना, हम चेंज क्या कर रहे हैं, पर्सन को चेंज कर रहे हैं। He said to me you are not well. अब ये कह कौन रहा है, ये ही बता रहा है मुझसे। अब ही का ही आ गया, ठीक है, सेड टू किसमें चेंज हो गया, ऑब्वियसली बात है टोल्ड में चेंज हुआ, इन्वर्टेड कॉमास हटे तो दैट आया। अब पर्सन कौन सा है, सेकंड है, तो मैंने क्या बोला था, सेकंड पर्सन को हमें किसके हिसाब से चेंज करना है, ऑब्जेक्ट के हिसाब से। ऑब्जेक्ट क्या है, मी है। तो गाइज अब देखो मी है यहाँ पर dash dash was not well, तो क्या मी वाज not well आएगा? बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो मी का हमें क्या बनाना पड़ेगा, सब्जेक्टिव बनाना पड़ेगा, क्योंकि हमें सब्जेक्ट की जगह चाहिए ना। That's why कि टेबल मैंने आपको कहा था, तो मी का सब्जेक्टिव क्या हो गया, आई हो गया, ठीक है ना, क्योंकि हमें यहाँ पर क्या चाहिए, वाज not well, मैं ठीक नहीं हूँ, तो हमें यहाँ पर सब्जेक्ट कोई चाहिए, सब्जेक्टिव केस चाहिए, ना कि ऑब्जेक्ट चाहिए, ठीक है ना। हमें सब्जेक्ट चाहिए तो मी तो ऑब्जेक्ट है, तो मी को हमें सब्जेक्टिव बनाना पड़ेगा, तो मी का सब्जेक्टिव क्या है, आई है, तो ये क्या बन जाएगा, I was not well, है ना। ही, he said to me, उसने मुझसे कहा था कि तू ठीक नहीं है, तो यहाँ पर ठीक कौन नहीं है, मैं ठीक नहीं हूँ, क्योंकि इसने कहा था कि यू कौन है, यू तो इसने मेरे लिए कहा ना, तो यहाँ पर मी का क्या बन जाएगा, आई बन जाएगा। होप सो कि आपको समझ में आया होगा। वहीं के वहीं हम दे-, देखते हैं दूसरे सेंटेंस, देखो क्या होता है।
He said to me she is she is not well. अब देखो she is not well, अब मैंने इसको बनाया थर्ड पर्सन, तो ही टोल्ड मी that, यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा। लेकिन जो शी है ये कौन सा पर्सन है, ये है थर्ड पर्सन। तो थर्ड पर्सन का रूल क्या है guys, no change, no change, ये चेंज नहीं होगा। तो शी का बिल्कुल she same रहेगा, बाकी टेंस आपका चेंज होगा, इज़ का बन जाएगा वॉज और not well बन जाएगा, ठीक है। टेंस आपका ये क्या है, प्रेजेंट सिंपल है तो पास्ट सिंपल बन गया। यहाँ पर अगर होता है प्रेजेंट कंटिन्यूस होता तो पास्ट कंटिन्यूस बन जाता, अगर प्रेजेंट परफेक्ट होता तो पास्ट परफेक्ट हो जाता, सिंपल है, ठीक है। I hope ये बेसिक सारे रूल्स आपको समझ में आ गए होंगे। तो बढ़ चलते हैं हम थोड़े से ऊपर लेवल की ओर, हम बात करेंगे सिंपल सेंटेंस के अंदर। देखो क्या है, सपोज अब देखिए क्या है, ध्यान से सुनना। मैंने आपको अभी बताया था कि हम बात करेंगे सेंटेंस के अंदर, she said to her sister I am reading a newspaper. ध्यान से सुनना, शी ने कहा अपनी बहन को कहा I am reading a newspaper, तो सेड टू क्या बन गया, टोल्ड बन गया। हर सिस्टर तो ठीक है, इन्वर्टेड कॉमास हटे तो दैट आ गया। एंड ये कौन सा पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है, किसके अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है गाइस, she है, तो she change नहीं होगा, शी का शी आ जाएगा। तो एम किसमें बदल जाएगा, वाज में बदल जाएगा, ठीक है ना। She was reading a newspaper, ठीक है, सिंपल सेंटेंस है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। वहीं अगर अहमद सेड, अहमद ने कहा you are clever Vishal, Vishal आप क्या हो, क्लेवर हो। अब यहाँ पर क्या आया, अहमद टोल्ड आया। देखो गाइस, मैंने आपको कहा था कि जो सेड है वो कभी-कभी टोल्ड में भी चेंज हो जाता है, और वो कब होता है, वो यहाँ पर होता है। कैसे, देखो क्या होता है, यहाँ पर जो विशाल है, अब मुझे बताओ अहमद ने किसको बताया, क्लेवर कौन है, विशाल है ना। अहमद ने किसको बताया, अहमद सेड you, तू चालाक है विशाल, विशाल तू चालाक है, मतलब उसको बुलाया, आवाज़ मारी, विशाल तू चालाक है, मतलब कहा किसको, विशाल को कहा ना। और जिससे कहा जाता है गाइस वो क्या होता है, वो जिससे सेट करता है इंसान, जिससे इंसान कहता है वो क्या होता है, वो तो ऑब्जेक्ट बन जाता है ना गाइस, जिसको इंसान कहता है। तो इन मतलब टेक्निकली जो ये अहमद किसको बता रहा है, विशाल को बता रहा है। अब कंफ्यूजन के लिए ऑब्जेक्ट यहाँ पर गिवन नहीं है बल्कि यहाँ पर गिवन है, लेकिन है तो ऑब्जेक्ट ही है। जब अगर ऑब्जेक्ट है तो यहाँ पर टू नहीं चाहिए क्योंकि इसके साथ में ऑब्जेक्ट नहीं है। अगर साथ में ऑब्जेक्ट होता है टू लगता है, लेकिन ये यहाँ पर रिपोर्टेड स्पीच के अंदर है इसलिए टू नहीं लगा। लेकिन फिर भी अगर आप इसको यहाँ पर लागो क्या बन जाएगा, सेड टू विशाल बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सेड टू विशाल बन जाएगा। तो दोबारा से ये क्या बन जाएगा फिर, जब ऑब्जेक्ट गिवन है, अगर वो रिपोर्टेड स्पीच के अंदर है कहीं और है, तो इन that case आपका सेड किस में बदल जाएगा, टोल्ड में बदल जाएगा। अगर आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पर कहीं पर भी गिवन नहीं है, खाली सेड ही है, तो उस सूरत में सेड का सेड ही रहेगा। होप सो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ चलते हैं आप थोड़े से और ऊपर लेवल की तरफ, हम देखते हैं और सेंटेंसेस आपके सामने क्या है।
बात करेंगे हम ऑप्टेटिव सेंटेंसेस की। देखिए क्या होता है, रिपोर्टिंग वर्ब हमेशा जो ऑप्टेटिव सेंटेंसेस के अंदर है वो बदल जाती है आपकी प्रे में, कर्स में, विश में और ब्लेस में, ठीक है ना। ऑप्टेटिव सेंटेंसेस, ऑप्टेटिव सेंटेंस क्या होता है? कोई दिल से हमें कोई फीलिंग निकलती है ना, किसी के लिए हम दुआ देते हैं, किसी को बद दुआ दे देते हैं, कभी हम तमन्ना कर देते हैं, किसी को हम ब्लेसिंग्स दे देते हैं। ये जो फीलिंग आती है दिल की, चाहे अच्छी या बुरी, ठीक है ना, इन चीज़ों में हम क्या करते हैं, ऐसे सेंटेंस में हम ये चीज़ इस्तेमाल करते हैं। अब देखो क्या होता है, अब कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स है गाइस, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स। वो क्या है, अगर हम बात करेंगे गुड नाइट की, गुड बाय की बात करेंगे, ये चेंज आपके हो जाते हैं बेड में। किस में चेंज होंगे? बेड में। वहीं अगर हम बात करेंगे गुड मॉर्निंग की, गुड आफ्टरनून की एंड गुड इवनिंग की, ऐसे सेंटेंस, ऐसे वर्ड्स आपके चेंज हो जाते हैं विश में। याद रखना गाइज, गुड नाइट और गुड बाय वाले जैसे चेंज होते हैं वो किस में होते हैं? बेड में। और good morning, good afternoon and good evening वाली वर्ड्स ऐसे किस में चेंज हो जाते हैं? विश के अंदर चेंज हो जाते हैं। देखिए हम इन्हें चेंज करके दिखाएंगे, देखो क्या होता है। Mother said to her son, may you live long. Mother ने किससे कहा? अपने बेटे से कहा। क्या कहा? May you live long. अब देखो गाइस, माँ अपने बेटे को क्या कर रही है? दुआएं दे रही है कि सदा जीते रहो, आपकी उम्र लंबी हो, वगैरह वगैरह दुआएं दे रही है। तो सिंपली आपको मैंने कहा था जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये आपका किस में बदल जाएगा? According to the reported speech. इसमें कैसे कैसे इमोशंस आपके गिवन है, ठीक है। यहाँ पर अगर, अगर कोई गालियाँ होती तो यहाँ पर कर्स बन जाता, प्रे नहीं बन जाता। हालांकि अब यहाँ पर दुआ है इसलिए यहाँ पर क्या बन गया? प्रेड बन गया। अब प्रे और प्रेड कब होता है? अगर ये प्रेजेंट में होता तो प्रे बन जाता, पास्ट या प्रेज बन जाता, और ये पास्ट में अगर सैड पास्ट में तो that's why कि प्रेड बन गया। तो मदर ने क्या किया? मदर प्रेड हर सन, ठीक है ना, that he might live long. अब देखिए गाइज, अगर मैं पहले मे को चेंज करूंगा, किसको चेंज करूंगा? मे। अगर मैं लिखता हूं that may he live long तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर मैं मे पहले यूज़ कर दूंगा वो यहाँ पर इंटेरोगेटिव हो जाएगा। और याद रखना कभी भी इनडायरेक्ट में सेंटेंस कभी भी इनडायरेक्ट में इंटेरोगेटिव नहीं होता है। That's why कि जब हम चेंज करते हैं पहले हम पर्सन को चेंज करते हैं, फिर हम यहाँ पर मे को चेंज करेंगे। ऐसा होता है, पहले हम पर्सन को चेंज करेंगे, ठीक है, फिर हम जो यहाँ पर गिवन होगा उसको हम चेंज करेंगे। तो यू का क्या बन गया? ही बन गया। सेकंड पर्सन है, किसके अकॉर्डिंग? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है? सन है, तो सन के लिए क्या आएगा? ही आएगा ना। तो क्या बन गया? ही, मे का माइट बन गया, लिव लॉन्ग, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है गाइस हमारे पास, soldier said long live my nation. सिपाही ने कहा मेरे मुल्क, मेरे नेशन हमेशा आबाद रहे, ठीक है ना, हमेशा आबाद रहे। अब देखिए क्या है, सोल्जर ने क्या किया? विश की, तमन्ना की। अब ये तमन्ना है कि काश मेरा मुल्क हमेशा हरा भरा रहे, मेरा मुल्क हमेशा आबाद रहे, मेरा नेशन, मेरी कौम हमेशा आबाद रहे। अब ज़रूरत थोड़ी नहीं कोई आबादी रहेगी, एक ये तमन्ना कर रहा है। अगर ये तमन्ना कर रहा है तो ये क्या बन गया? विश बन गया। सोल्जर विश्ड that, soldier ने विश किया that their nation might live long. किन का nation? Soldier wish that, sorry their नहीं आएगा यहाँ पे, सॉरी माई है अगर तो हिज बन जाएगा। माई कौन सा पर्सन है? माई है first person, according to subject होगा, सोल्जर सिंगुलर है, that's why कि हिज बन जाएगा। His nation might live long. So soldier ने क्या किया? विश की। क्या विश की? His nation might live long. अब पहले हमने क्या चेंज किया? माई को चेंज किया। माई का क्या बन गया? हिज बन गया। उसके बाद हमने क्या कर दिया, यहाँ पर फिर लाया हमने लिव लॉन्ग को यहाँ पर पहुँचाया हमने, ठीक है। हमने क्या चेंज किया? Soldier wished that his nation might live long. Okay, I think आपको समझ में आया होगा ये। अब देखिए नेक्स्ट चीज़ है यहाँ पर हमारे पास गिवन है, वो क्या है यहाँ पे? स्टूडेंट सेड, स्टूडेंट ने कहा गुड मॉर्निंग सर। अब स्टूडेंट ने क्या किया? विश किए। Student wished the sir good morning. अब मैंने आपको पहले बोला था अगर गुड मॉर्निंग है तो किस में बदल जाएगा? विश में बदल जाएगा गाइस। किस में बदल जाएगा? विश में। वहीं अगर गुड नाइट की बात चल रही होगी तो वो किस में बदल जाएगा? बेड में बदल जाएगा। तो student wished the sir good morning, तो स्टूडेंट ने क्या किया? विश किया किसको? सर को गुड मॉर्निंग, ठीक है ना, विश किया। आपका ये सेंटेंस इस तरह से बदल जाएगा, student wished the good morning, ठीक है। वहीं अगर Rahul said good night mom, Rahul ने अपनी मम्मा को गुड नाइट बोला तो यहाँ पर क्या आएगा? बेड बन जाएगा, विश नहीं होगा तो क्या बन जाएगा? Rahul bade his mom good night. ये सेंटेंस आपका इस तरह से बदल जाएगा। होप सो कि आपको ये सेंटेंस आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट किस्म की जो सेंटेंस हमारे पास है गाइज वो है आपके सामने imperative sentences. Guys imperative sentences के अंदर जो आपका रिपोर्टिंग वर्ब है वो किस में बदलता है? वो बदलता है ऑर्डर में, रिक्वेस्ट में, कमांड में, एडवाइस में, सजेशन में, फॉरवर्ड में, वगैरह वगैरह वगैरह। किसके हिसाब से? As per the emotion expressed in the sentence, ठीक है। सेंटेंस के अंदर हमने जिस हिसाब से इस इमोशन को जिस हिसाब से एक्सप्रेस किया होगा उसी उसी हिसाब से आपका रिपोर्टिंग वर्ब चेंज होगा। और जब हम इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करते हैं, हम हटाते हैं, तो वहाँ पर हम किसका इस्तेमाल करते हैं? टू का इस्तेमाल करते हैं, ठीक। अब देखिए कैसे। For example, principal said to peon ring the bell. Principal ने क्या कहा? पियान को कहा। क्या कहा? Ring the bell. अब मुझे बताओ जो रिंग the bell है ये क्या है? एक ऑर्डर है ना गाइस। ऑब्वियसली बात है जो प्रिंसिपल है वो पियान को ऑर्डर देगा, रिक्वेस्ट तो नहीं करेगा ना, ऑर्डर देगा। एक चीज़। दूसरी चीज़ है गाइस, जब हम टू हम कहाँ पे हटाते हैं? जब आपके सामने सेंटेंस वर्बियल होगा। क्या होगा? वर्बियल होगा।
वर्बियल का मतलब क्या हो गया, आपका सेंटेंस वर्ब से शुरू होगा, तो इन that case verb वाले सेंटेंसेस के अंदर आप क्या करते हैं, इन्वर्टेड कॉमास को हटाने के लिए आप क्या इस्तेमाल करते हैं, टू का इस्तेमाल करते हैं। कैसे? प्रिंसिपल ऑर्डर्ड पियान, प्रिंसिपल ने ऑर्डर किया पियान को, क्या ऑर्डर किया? अब वर्बियल सेंटेंस है, ऑब्वियसली बात है, तो क्या आएगा यहाँ पे, टू आएगा, टू रिंग the bell आएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सेंटेंस आपके सामने है, क्या है वो है, Policeman said to traveller, policeman ने ट्रैवलर से कहा, क्या कहा? Don't enter the park. Policeman ने ट्रैवलर से कहा do not enter the park. अब मुझे बताओ यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, do not मतलब मना कर रहा है ना, कहीं जाने से मना कर रहा है, है ना, ऐसा मत करो, पा, पार्क में मत जाओ, ठीक है, पुलिसमैन इसको मना कर रहा है। तो जब मना करने वाली चीज़ आए, रोकने वाली चीज़ आए, तो हम क्या करते हैं, फॉरबेड का यूज़ करते हैं, ठीक है ना, हम मना करने का यूज़ करते हैं। गाइस इसमें हम not to से भी यूज़ हम चेंज करते हैं, not to से भी हम चेंज करते हैं, और भी तरीके से हम क्या करते हैं यहाँ पर चेंज करते हैं। लेकिन फ़िलहाल हम खाली फॉरबेड की बात करेंगे, तो बाकी हम आने वाले वीडियो में, हम आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे और भी इंपॉर्टेंट जो रूल्स हैं हम उनको वहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहले देखिए फॉरबेड का यूज़ कैसे होता है। अभी इसको मना कर रहा है, तो अगर आप इसको फॉरबेड लगा के यूज़ करोगे, मना करोगे, आप क्या बोलोगे, policeman forbade traveller to enter the park. अब देखिए यहाँ पर guys to enter the park क्यों आया। अब ऐसा ना हो कि अक्सर स्टूडेंट्स यहाँ पर गलती करते हैं कि क्या करते हैं कि ट्रैवलर टू not या not to forbade, यहाँ पर क्या होता है policeman forbade traveller not to enter the park. देखो अगर आप नॉट लिखोगे, नॉट, क्योंकि फोरबेड का मतलब क्या होता है, नॉट, इसका ऑलरेडी मतलब नॉट होता है, मना करना, रोकना, ठीक है ना। पुलिसमैन ने उसको पार्क में जाने से मना किया, पार्क में नहीं जाने से मना थोड़ी किया। अगर हम बोलेंगे policeman forbade traveller not to enter the park, इसका क्या मतलब बच जाएगा, पुलिसमैन ने ट्रैवलर को पार्क में नहीं जाने से क्या हुआ, नहीं जाने से मना किया, ठीक है ना। अब देखो क्या है, पार्क में जाने से मना किया, ना कि नहीं जाने से मना किया। अगर वो नहीं जाता पार्क में तो उसको थोड़ी मना करता। ये क्या बोल रहा है, जब वो जा रहा होता है पार्क में, इसको क्या बोलते हैं, पार्क में मत जाओ। तो यहाँ पर ऑलरेडी not है, यहाँ पर भी नॉट है, तो दो नॉट आप यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते। फॉरबिड का मतलब ही नहीं है, नो है, नॉट है, रोकना है, तो यहाँ पर भी दूसरे नॉट की ज़रूरत नहीं है। That's why कि यहाँ पर क्या आएगा, टू एंटर the park. क्या आएगा, policeman forbade traveller to enter the park, ठीक है। चलिए देखिए नेक्स्ट सेंटेंस क्या है। नेक्स्ट सेंटेंस हमारे पास है, Raj said to his brother please give me your watch. Raj ने अपने भाई से कहा, उसके भाई से कहा, क्या कहा, मेहरबानी करके मुझे घड़ी दे दो। अब प्लीज़ वर्ड यूज़ हुआ तो ऑब्वियसली बात है, आपको पता है कि प्लीज़ वर्ड यूज़ हुआ है तो ये क्या है, एक रिक्वेस्ट है, सिंपली है। जब प्लीज़ वर्ड मेंशन है तो रिक्वेस्ट है गाइस, ठीक है।
अब आपको कैसे पता चलेगा ऑर्डर और रिक्वेस्ट में? देखो सेंटेंस के अंदर आपको पता चल जाएगा जो अथॉरिटी है कौन किसको बता रहा है, ठीक है। तो जनरली क्या होता है कि अगर अगर प्लीज़ या काइंड या कुछ ऐसा गिवन नहीं होगा तो वो ऑर्डर होता है जनरली, जनरली की बात कर रहा हूँ, लेकिन एक्सेप्शंस हैं, हम आगे उनको भी डिस्कस करेंगे आने वाले वीडियो में, ठीक है। तो जनरली क्या होता है, जब प्लीज़ या काइंड गिवन होगा तो ऑब्वियसली बात वो रिक्वेस्ट बन जाएगा, अदरवाइज वो ऑर्डर बन जाता है, ठीक है। अब कभी-कभी सेंटेंस ऐसा होता है कि सन ने कहा पापा से, ठीक है, सन ने कहा पापा से, क्या कहा, बिना प्लीज़ के बोला, लेकिन क्या बोला, सन ने कहा पापा से give me a new motor bike, ऐसे बोला। अब प्लीज़ नहीं बोला यहाँ पे, तो क्या वो ऑर्डर बन गया? बिल्कुल भी नहीं। ऑब्वियसली बात है, आपको पता है it's natural कि सन पापा को ऑर्डर नहीं कर सकता है, वो उसको रिक्वेस्ट ही करेगा, ठीक है ना, रिक्वेस्ट कर सकता है या वो सजेस्ट कर सकता है, ठीक है ना, रिक्वेस्ट कर सकता है, ना कि ऑर्डर कर सकता है। ये आपको एक कॉमन सेंस आपको रखना है यहाँ पे। अब देखिए राज ने रिक्वेस्ट की अपने भाई से, क्या बोला, प्लीज़, ऑब्वियसली बात है ये यहाँ पे आ गया रिक्वेस्ट, प्लीज़ का रिक्वेस्ट बन गया तो ये हट जाएगा। अब तो यहाँ पर क्या आएगा, गिव दोबारा से वर्ब है तो हटा, तो यहाँ पर इससे पहले क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, क्योंकि जो वर्ब से शुरू होगा उस वाले वो यानी कि जो भी वर्बल सेंटेंसेस होंगे उनमें अगर हम इन्वर्टेड कॉमास को हटाते हैं तो that sorry to आता है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू आएगा, टू गिव हिम। अब मी कौन सा पर्सन है, मी हमारा है फर्स्ट पर्सन, किसके अकॉर्डिंग होता है, सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट क्या है, राज, तो राज का क्या बन जाएगा यहाँ पर, टू गिव हिम आएगा, his watch, his किसकी वॉच, इसकी वॉच, your, your कौन सा पर्सन है, सेकंड है, किसके अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट, तो ब्रदर है ना यहाँ पर, तो किसकी वॉच आएगी, his watch आएगी, ब्रदर की, his watch आएगी राज को, ठीक है, समझ में आया। अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट सेंटेंस है guys, doctor said to patient take medicine on time. Doctor ने किससे कहा, पेशेंट से कहा, क्या कहा कि अपनी दवाइयाँ वक्त पर ले लो। अब मुझे बताओ डॉक्टर है वो पेशेंट को क्या करेगा, वो एक एडवाइस देगा, नसीहत देगा, क्या देगा, नसीहत करेगा। इसका क्या बन जाएगा, doctor advised patient to take medicine on time. आप क्या करो, दवाइयाँ अपने वक्त पर ले लो। जब डॉक्टर किसी पेशेंट को कुछ भी बोलता है don't smoke या कुछ ऐसा वैसा, तो हम वहाँ पर क्या बोलते हैं, एडवाइस करते हैं। लेकिन कभी-कभी होता है, सपोज अगर पुलिस मैन है, ठीक है, पुलिस मैन है, पुलिस मैन मार्केट में खड़ा है, वहाँ पर कोई पब्लिक प्लेस पे सिगरेट पी रहा है, तो पुलिस मैन उसको बोलेगा don't smoke. क्या बोलेगा, don't smoke बोलेगा। एक तरफ ये है, दूसरी तरफ डॉक्टर बोलेगा don't smoke. तो मुझे बताओ जो don't smoke है, जो डॉक्टर बोलेगा उसका क्या चेंज होगा, उसका क्या बनेगा, और जो पुलिस मैन है उसका क्या बनेगा। तो गाइस अगर डॉक्टर बोलेगा ना, वो आपको ज़बरदस्ती एफआईआर नहीं काट सकता है, ठीक है ना, वो कोई आपको जुर्माना नहीं कर सकता, वो आपको मना करेगा यार आपकी हेल्थ ख़राब हो जाएगी, इसलिए मेहरबानी करके सिगरेट मत पियो, तो वहाँ पर क्या बन जाएगी, वो एडवाइस बन जाएगी। लेकिन जो पुलिस मैन है ना, वो आपकी हेल्थ को नहीं देखेगा, वो लोगों की हेल्थ को देखेगा।
वो आपको बताएगा पब्लिक प्लेस में सिगरेट पीते हो क्या, वो डंडा मार के दो प्रिजन में डाल देगा, फाइन कर सकता है, जुर्माना कर सकता है। तो ये पुलिसमैन का क्या बन जाएगा, ऑर्डर बन जाएगा। क्या बन जाएगा, ऑर्डर बन जाएगा यहाँ पर। तो ये चीज़ आपको कंसेप्ट क्लियर रखना है कि अगर ये पुलिसमैन बोलता है यहाँ पर ये ऑर्डर बन जाएगा। वहीं अगर आपको डॉक्टर मना करता है सिगरेट पीने से, नशा करने से, वो क्या बन जाएगा, एडवाइस बन जाएगा। ठीक है, वो क्या बन जाएगा, एडवाइस बन जाएगा। तो चलिए आज के लिए काफ़ी इतना है, बाकी हम आने वाले वीडियो में हम मैं कोशिश करूँगा दूसरे वाले वीडियो में आपके सारे नरेशन पार्ट को मैं कंप्लीट करा दूँ, जो भी जो बड़े बड़े इंपॉर्टेंट रूल्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, उनको हम कंप्लीट कर देंगे। तो फिर बाकी हम आने वाले वीडियोज़ में बाकी सारे वीडियोज़ को हम क्लियर करेंगे इंशाल्लाह। होप सो आपको समझ में आ गया होगा। मैं आपको बार बार कहता हूँ, अगर आपको कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, तो मैं आपको वहाँ पर जवाब दे दूँगा। चलिए अल्लाह हाफिज़।